high BP वालों को चिकन, मीट या फिश खाना कितना सही है, आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में जानेंगे और साथ में ये भी जानेंगे कि हफ्ते में कितनी बार मीट, भुने हुए चिकन, मटन या मछली खाना सुरक्षित है। नमस्कार दोस्तों, ABC health tips YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आप पहली बार हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ मैं आयुर्वेदिक और घरेलू इलाज से संबंधित अच्छी अच्छी वीडियोज हमेशा पोस्ट करता रहता हूँ। अगर आग में भुने हुए चिकन, मटन या मछली देखकर आप खुद को नहीं रोक पाते हैं तो अब आपके लिए एक थोड़ी सी बुरी खबर है। हाल ही में हुए एक रिसर्च से यह पता चला है कि ग्रिल्ड चिकन, मटन या मछली का ज़्यादा सेवन करने वाले लोगों को high BP यानी कि हाई ब्लड प्रेशर का खतरा ज़्यादा रहता है। रिसर्च के अनुसार अगर कोई व्यक्ति एक महीने में पंद्रह बार से ज़्यादा भुना हुआ चिकन, मटन या मछली खाता है तो उसमें उच्च रक्तचाप यानी कि हाई ब्लड प्रेशर होने की संभावना सत्रह परसेंट तक बढ़ जाती है। वहीं जो लोग महीने में चार बार से कम ग्रिल्ड मीट का सेवन करते हैं उनमें ऐसा खतरा नहीं होता है। आगे शोध में बताया गया है कि जब चिकन, मटन या कोई भी प्रोटीन युक्त चीज को आग में देर तक भूनते हैं तो उसमें हेट्रोसाइक्लिक एरोमेटिक एमीन्स नामक रसायनों का उत्पादन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हाइपरटेंशन होने का खतरा बढ़ता है। ज़्यादा जला हुआ या सीधे तेज आग में भूनकर पकाए गए मीट को न खाएं। ऐसा करने से आप कई तरह की बीमारियों से खुद को बचा सकते हैं। महीने में एक बार या दो बार ग्रिल्ड मीट या ग्रिल्ड मटन खाने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा बार इसका सेवन करते हैं तो यह आपके लिए चिंताजनक बात है। इससे आपकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं, बीपी हाई हो सकता है। उम्मीद करता हूं कि हमारी ये छोटी सी जानकारी आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करके कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। इसी तरह की और भी वीडियोज मैं आपके लिए लाता रहूँगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।